नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, जब हम अपनी असली पहचान को कम समझने लगते हैं, उससे मुंह मोड़ने लगते हैं, तो क्या दूसरे भी हमें सम्मान की दृष्टि से देखते हैं? इसी बात को दर्शाती हुई आज की कहानी है, जिसे लिखा है khushwant singh जी ने। कहानी का नाम है करम। तो आइए कहानी की शुरुआत करते हैं। बात आज़ादी से पहले की है। रेलवे स्टेशन के पहले दर्जे का वेटिंग रूम। सर मोहनलाल ने सामने लगे आईने में अपने आप को निहारा। उन्हें पूरा यकीन था कि आईना हिंदुस्तान में ही बना हुआ होगा, क्योंकि उसके पिछले हिस्से का लाल ऑक्साइड जगह-जगह से उखड़ा हुआ था, जिसके कारण वे कई लंबी लंबी लकीरों में पारदर्शी बना हुआ था। उस बदरंग शीशे पर एक दया दृष्टि डालते हुए सर मोहनलाल बड़बड़ाए, तुम भी इस मुल्क की तमाम दूसरी चीज़ों की तरह किसी काम के नहीं हो, गंदे, निठल्ले और लापरवाह। आईने ने मुस्कुराकर जवाब दिया, लेकिन साहब आप फिक्र ना करें, आप बिल्कुल दुरुस्त लग रहे हैं, प्रतिष्ठित और रोबदाब वाले। इतना ही नहीं, आप खूबसूरत भी लग रहे हैं। ये करीने से छटी आपकी मूछें, लंदन के सेविल रोल से सिला हुआ आपका ये शानदार सूट, कोट के काज में टंका कॉर्नेशन का गुलाबी फूल, आपके शरीर से निकलती यूडी कॉलन, टेलकम पाउडर और सुगंधित साबुन की मिली जुली भीगी भीगी गंध, कुल मिलाकर आप बहुत जच रहे हैं, बिल्कुल टिप टॉप। सर मोहनलाल का सीना गर्व से फैल गया। अपनी विदेशी बेलियल नेकटाई को ठीक करते हुए उन्होंने कई बार शीशे में अपना मुआयना किया। आश्वस्त होकर आईने को अलविदा कहा और अपनी कलाई घड़ी पर नजर डाली। ट्रेन आने में अभी वक्त था। वे सोच रहे थे कि एक पैग आसानी से लिया जा सकता है। कोई है? वेटिंग रूम के जालीदार दरवाजों में से सफ़ेद वर्दी पहने एक बैरा तुरंत हाजिर हुआ। One small. बैरे को आदेश देकर सरलाल पीने की तैयारी में जुट गए। करीब ही बेंत पर एक लंबी चौड़ी कुर्सी पर पसरकर पीते पीते वे ख्यालों की दुनिया में खोने लगे। उनका सामान असबाब वेटिंग रूम की बाहरी दीवार के साथ सटाकर लगा दिया गया था। लक्ष्मी यानी मिसेस मोहनलाल सामान के बीचों बीच स्टील की एक स्लेटी बक्से पर बैठी पान चबाते चबाते अपने आप को अखबार से पंखा कर रही थी। लक्ष्मी देखने में नाटी और ज़रा भारी भरकम थी।
उम्र होगी यही कोई पैंतालीस छियालीस के आसपास। उसने लाल बॉर्डर की मैली सी सफ़ेद साड़ी पहन रखी थी। कलाइयाँ सोने की चूड़ियों से लदी थी और नाक के एक तरफ हीरे की लौंग चमक रही थी। वे बहरे से बतियाने में मशगूल थी। तभी सरलाल ने बहरे को अंदर बुला लिया। बहरे के भीतर जाने की देर थी कि लक्ष्मी ने बगल से गुजरते हुए कुली को आवाज़ देकर रोका, भैया सुनो ज़रा, बताना तो जनाना डिब्बा कहाँ लगेगा? अपनी पगड़ी को सिर पर सहारते हुए कुली ने स्टील का बक्सा उठाकर सिर पर रख लिया और प्लेटफॉर्म के आखिरी छोर की तरफ बढ़ने लगा, जहां पर आकर जनाना डिब्बा लगने वाला था। अपने पीतल के टिफिन कैरियर को उठाकर मिसेस लाल भी उसके पीछे पीछे चलने लगी। अब सोचने की बात यह है कि ये दोनों पति पत्नी साथ साथ क्यों नहीं हैं। तो चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं और सुनते हैं। तो रास्ते में अपने पानदान को भरने के लिए वे थोड़ा रुकी और फिर से कुली के पास जा मिली। कुली ने बक्सा नीचे उतार कर रख दिया। लक्ष्मी फिर उस पर बैठ गई और कुली के साथ गपशप करने लगी। इन लाइनों पर क्या ट्रेनों में ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है? अरे बीबी जी, भीड़ भाड़ तो सगरी ट्रेनों में होत है, बाकी आपको जनाना डिब्बा में जगह जरूर मिल जाए। तब तो हमको खाए पिए के झंझट से अभी निपट जाना चाहिए। मिसेस लाल ने पीतल का टिफिन कैरियर खोला और गुड़ी मुड़ी रोटियां निकालकर हाथ में ले ली। आम के अचार की कुछ फांके भी निकाल ली और खाने में जुट गई। उसके सामने कूल्हों के बल बैठा कुली नीचे बिछी बजरी को उंगलियों से कुरेदता ट्रेन के आने का इंतजार करने लगा। उसने पूछा, बीबी जी अकेला ही सफर कर रही हो का? अरे नाही भैया, हमारे साथ हमारे पति भी हैं, वेटिंग रूम में बैठे हैं। वो बहुत बड़े आदमी हैं, वज़ीर हैं वज़ीर, बैरिस्टर भी हैं। उनकी तो ट्रेनों में बड़े बड़े अंग्रेज़ अफसरों से भेंट होती रहती है। हमारा का, हम तो मूड गवई जनाना है, इसीलिए भैया हम तो अपना ये जनाना इंटर क्लास में ठीक रहे थे। लक्ष्मी कुली के साथ बड़ी बेतकल्लुफ़ी से बतियाने लगी। गपशप करने का उसे शौक भी था और होता भी क्यों ना, घर में बात करने को और था ही कौन। उसके मालिक के पास उसके लिए वक्त ही कहाँ था। तो चलिए अब जानते हैं कि इनका रिश्ता कैसा था।
लक्ष्मी घर की ऊपरी मंजिल पर रहती थी और पति रहते थे निचले तल्ले पर। जैसी अनपढ़ गवार वे खुद थी, वैसे ही उसके रिश्तेदार भी थे। सर मोहनलाल को कभी उनका घर आना जाना अच्छा नहीं लगा, इसीलिए रिश्तेदार कभी लक्ष्मी से मिलने आते भी नहीं थे। हुआ तो कभी मिस्टर लाल खुद ही रात ऊपर पहुंच जाते, वह भी चंद मिनटों के लिए। अपनी इंग्लिस्तानी हिंदी में वे उसको हुक्म देते और वे चुपचाप आज्ञाकारिणी की तरह हुक्म बचा देती। मकसद पूरा होते ही वे अपने कमरे में लौट आते। पर दुर्भाग्य तो ये था कि इन रात्रिकालीन क्षणिक मुलाकातों का कोई नतीजा भी न निकला। बांझ की बांझ रह गई थी ये मुलाकातें भी। तो चलिए वापस रेलवे स्टेशन पर चलते हैं। सिग्नल गिर चुका था और ट्रेन के पहुंचने की सूचना देती घंटी बजने लगी थी। मिसेस लाल ने जल्दी जल्दी अपना खाना ख़त्म किया और अचार की गुठली को चाटते चाटते वे खड़ी हुई और हाथ मुंह धोने के लिए नलके की तरफ बढ़ गई। चलते चलते उसने एक लंबा डकार छोड़ा। हाथ मुंह धोकर साड़ी के छोर से पोंछते हुए वे फिर से अपने स्टील के ट्रंक पर बैठ गई। डकारते डकारते और मन ही मन पेट भर खाना नसीब होने के बदले वो ईश्वर का धन्यवाद देती जा रही थी। तो गाड़ी धुआं उड़ाती हुई आ पहुंची। गाड़ी के आखिरी छोर पर गार्ड वैन से जुड़ा जनाना डिब्बा लक्ष्मी के सामने आकर लगा। डिब्बा लगभग खाली नजर आ रहा था। बाकी की सारी ट्रेन ठसाठस भरी हुई थी। अपना भारी भरकम शरीर संभालती लक्ष्मी किसी तरह डिब्बे के अंदर दाखिल हो गई और खिड़की के पास वाली सीट पर पसर कर बैठ गई। साड़ी के पल्लू में बधी गांठ से दुअन्नी निकालकर उसने कुली को थमाई और उसे विदा किया। पानदान खोलकर उसने पत्तों पर चूना, कत्था, कटी हुई सुपारी और इलायची डालकर अपने लिए दो बीड़े तैयार किए। पान ठूसने से उसके दोनों गाल इस कदर फूल गए जैसे दोनों तरफ दो रसगुल्ले रखे हों। फिर ठुड्डी को हथेली पर टिकाकर वो आराम से प्लेटफॉर्म पर आती जाती भीड़ का नज़ारा देखने में जुट गई। लेकिन ट्रेन के आगमन से सर मोहनलाल को किसी भी प्रकार की उत्तेजना नहीं हुई। बड़े आदमी जो ठहरे। वे उसी तरह निर्लिप्त भाव से स्कॉच की चुस्कियां लेते हुए आत्मचिंतन में खोए बैठे रहे। उन्होंने बैरे को आदेश दिया कि उनका सामान पहले दर्जे के डिब्बे में लगवाकर उन्हें खबर कर दी जाए।
ये उत्तेजना, हड़बड़ी, जल्दबाजी, ये सब लोअर क्लास की निशानियाँ हैं, जबकि सरलाल का पालन पोषण बड़े संभ्रांत ढंग से हुआ था। इसीलिए वे सभी काम करीने से नियम पूर्वक करने के आदी थे। उन्होंने जीवन के पाँच वर्ष विदेश में भी बिताए थे। तो इन पाँच सालों में उन्होंने वहाँ की ऊँची सोसाइटी के तौर तरीके और आचार व्यवहार को अच्छी तरह आत्मसात कर लिया था। वे शायद ही कभी हिंदुस्तानी में बात करते, अगर कभी करते भी तो लहजा अंग्रेज़ी ही होता, ठीक जैसे अंग्रेज़ बोला करते थे। लेकिन उन्हें अपनी अंग्रेज़ी पर बहुत नाज था। होता भी क्यों नहीं, आखिर ऑक्सफोर्ड की इंग्लिश थी। तो बातचीत करने का उन्हें बहुत शौक था। एक सुसंस्कृत अंग्रेज़ की भांति वे लगभग हर एक विषय पर फर्राटे के साथ बोल सकते थे, विषय चाहे पॉलिटिक्स हो, किताबें हों या कोई और। लोग अक्सर तारीफ करते कि वे बिल्कुल अंग्रेज़ों की तरह अंग्रेज़ी बोलते हैं। ये सुनकर वे फूले नहीं समाते। सर मोहनलाल को फिक्र हुई कि कहीं उन्हें अकेले ही सफ़र ना करना पड़े। फिर उन्हें ख्याल आया कि ये तो सैनिक छावनी थी, कोई ना कोई अंग्रेज़ अफसर तो रेलगाड़ी में ज़रूर मिल जाएगा। उन्हें तसल्ली हुई कि चलो सफ़र में कुछ ना कुछ बातचीत तो होती रहेगी। उन्हें पूरा यकीन था कि बातचीत के दौरान वे अपने सहयात्रियों को प्रभावित कर लेंगे। बातचीत के मामले में वे अन्य हिंदुस्तानियों से बिल्कुल भिन्न थे। वे अंग्रेज़ों से बात शुरू करने की बेताबी कभी नहीं दिखाते थे। बातचीत के दौरान दूसरों पर अपना मत थोपने की चेष्टा में लड़ने झगड़ने का भी कभी उतारू नहीं होते। वे हमेशा तटस्थ होकर वास्तविकता के धरातल पर ही अविचल भाव से बातचीत करते थे। तो आइए अब जानते हैं कि वे अपने साथ सफ़र करने वाले अंग्रेज़ों को इम्प्रेस करने के लिए क्या-क्या तिकड़म लड़ाते थे। वे जब भी ट्रेन में सफ़र करते, खिड़की के पास वाले कोने में बैठकर टाइम्स की प्रति निकालकर क्रॉसवर्ड पजल खेलने लगते या फिर अखबार को इस तरह मोड़ते कि देखने वाले को पता चल जाएगा कि वे टाइम्स का अखबार है। दरअसल टाइम्स के कारण लोग उनकी तरफ आकर्षित भी होते थे। उसे पढ़कर समाप्त करने के उपक्रम पर जब भी टाइम्स को तह लगाकर वापस रखते तो कोई ना कोई उसे पढ़ने के लिए अवश्य मांग लेता। अब सफ़र के दौरान वे एक और काम करते थे, अपनी बेलियल नेकटाई को ही पहनते। कोई ना कोई अंग्रेज सहयात्री तो देखेगा ही, और फिर शुरू हो जाएगा बातों का सिलसिला, जो पहुंचेगा ऑक्सफोर्ड कॉलेज, मास्टर, शिक्षक, ट्यूटर और फिर बोट रेस और रग्बी मैचों तक। अगर कभी टाइम्स और नेकटाई दोनों का जादू ना चले तो सर मोहनलाल बैरे को अंग्रेजी अंदाज में आवाज़ लगाते, कोई है? और उसे अपने सामान में से स्कॉच की बोतल निकालने का आदेश देते।
अब विस्की को देखकर तो कोई भी अंग्रेज़ उनकी ओर आकर्षित हुए बगैर नहीं रह पाता। इतना ही नहीं, वे उन्हें अपने सोने के खूबसूरत सिगरेट केस से भरे अंग्रेज़ी सिगरेट भी पेश करने में कतराते नहीं। उनके अंग्रेज़ सहयात्री हैरान होकर सोचते, हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी सिगरेट भला इन्हें कहाँ से मिले? कोई कोई हिम्मत करके विनम्रतापूर्वक पूछ लेता कि एक सिगरेट ले सकते हैं, उन्हें कोई ऐतराज़ तो नहीं? सरलाल को भला क्या ऐतराज़ होता? वे आत्म गौरव से भरकर मुस्कुराकर इजाज़त दे देते। ये सब करने का मकसद सिर्फ एक ही था कि उन्हें अंग्रेज़ों के साथ अपने प्यारे इंग्लैंड के बारे में बात करने का मौका मिल जाए। हाय, वे पाँच साल कितने प्यारे थे वो पाँच साल, और उनसे जुड़ी थी अनगिनत यादें। वो गाउन्स पहने अंग्रेज़ ने, वो स्पोर्ट्स ब्लेजर्स, वो कोट पतलून, इंस ऑफ कोर्ट में किए गए भोजन और पिकेडली की वैश्याओं के साथ बिताई रातें। इंग्लैंड में बिताए हुए पाँच साल हिंदुस्तान के गंदे भद्दे लोगों में बिताए तमाम पैंतालीस सालों से कहीं ज़्यादा कीमती थे। आखिर इन पैंतालीस सालों में याद करने लायक था भी क्या? सफलता की सीढ़ी पर चढ़ने के लिए किए गए कलुषित प्रयास और अपने मकान की ऊपरी मंजिल पर स्थूलकाय अनपढ़ गवार कच्चे प्याज और पसीने की गंध से बसाती लक्ष्मी से हुई रात्रिकालीन मुलाकातें और संभोग के वे चंद क्षण। तभी बैरे ने सूचना दी कि उनका सामान इंजन के बराबर वाले पहले दर्जे के कूपे में रखा जा चुका था। सर लाल की तंद्रा टूटी। वे सधी हुई चाल में चलते हुए अपने कूपे तक पहुंचे। डिब्बे को खाली देखकर कुछ परेशान हुए। एक लंबे निश्वास के साथ एक कोने में बैठकर बार बार पड़ी टाइम्स की प्रति को वे फिर से निकालकर बैठ गए। उन्होंने खिड़की के बाहर प्लेटफॉर्म पर नजर दौड़ाई। देखा कि दो अंग्रेज फौजी डिब्बों में झांक झांक कर सीटें ढूंढ रहे थे। उनके चेहरे पर अकस्मात ही खुशी की लहर दौड़ गई। फौजियों की पीठ पर हैवरसैक लटकाए हुए थे और वे लड़खड़ाते हुए चल रहे थे। फौजी निश्चय ही सेकंड क्लास में सफ़र करने वाले मुसाफिर हैं। सरलाल समझ गए थे। फिर भी उन्होंने मन ही मन तय कर लिया कि वे उन्हें अपने पास जगह दे देंगे और गार्ड को कहकर उन्हें अपने डिब्बे में बैठने की इजाज़त भी दिलवा देंगे। उन दोनों में से एक सैनिक ने उस आखिरी डिब्बे की खिड़की में झांक कर देखा। उसने कंपार्टमेंट में चारों तरफ नजर दौड़ाई और देखा कि सीटें खाली पड़ी थी। उसने अपने साथी को आवाज़ लगाई, हे बिल, कम हियर, यहाँ आओ, यहाँ। उसका साथी भी आ पहुंचा। भीतर झांकते हुए उसकी नज़र सरलाल पर पड़ी।
इस हबशी को बाहर निकालो, वे धीरे से अपने साथी से फुसफुसाया। डिब्बे का दरवाज़ा खोल वे दोनों भीतर दाखिल हो गए और सरलाल को बाहर निकालने को कहने लगे। सर मोहनलाल स्तब्ध रह गए। मुस्कुराने की चेष्टा करते हुए वे समझाने लगे कि उनकी सीट रिजर्व्ड है। रिजर्व्ड? व्हाट रिजर्व्ड? हम आर्मी से हैं, फौजी। अपना खाकी कमीज दिखाते हुए वे उन्हें धमकाने लगा। Get out. सर मोहनलाल ने अपने ऑक्सफोर्डी लहजे में उनका विरोध करने की कोशिश की। I say surely my seat is reserved, हमारा सीट रिजर्व्ड है। फौजी कुछ देर तो भौचक्के से उन्हें देखते रहे। उन्हें लगा कि इस आदमी की बोली तो पूरी अंग्रेज़ों से मिलती है, लेकिन उस वक्त उन दोनों फौजियों को होश कहाँ था। दोनों ने खूब जमकर पी रखी थी। गाड़ी छूटने में थोड़ी ही देर थी। इंजन ने सीटी मार दी और गार्ड हरी झंडी दिखा रहा था। उन्होंने आप देखा न था, सर मोहनलाल का सूटकेस उठाया और प्लेटफॉर्म पर पटक दिया। उसके बाद थर्मस, फ्लास्क, दूसरा सूटकेस, बिस्तर बंद और उनका टाइम्स का अखबार, सबका वही हश्र हुआ। सभी प्लेटफॉर्म पर एक के ऊपर एक जाकर गिर पड़े। सर लाल गुस्से में थरथराने लगे। ये क्या बेवकूफ़ी है, मैं तुम दोनों को अंदर न करा दूं तो कहना। गार्ड! जिम और बिल को झटका लगा। ये तो सचमुच अंग्रेजों की तरह बोलता है, लेकिन कहाँ वे गवार सैनिक और कहाँ किंग्स कॉलेज की अंग्रेजी। जिम ने सरलाल के मुंह पर एक करारा थप्पड़ मारा और कहा, keep your dirty mouth shut, बकवास बंद करो। इंजन ने एक और सीटी मारी और ट्रेन ने गति पकड़ना शुरू कर दी। फौजियों ने सर मोहनलाल की बांह पकड़कर खींचा और ट्रेन के बाहर उछाल दिया। पीछे की ओर लुढ़कते हुए वे अपने बिस्तर बंद से टकरा कर सूटकेस के ऊपर धड़ाम से गिरे। उन्हें इतना सदमा लगा कि उनकी बोलती बंद हो गई और उनके पैर जैसे ज़मीन से चिपक गए। तेजी से गुजरती ट्रेन की प्रकाशित खिड़कियों को वो एकटक घूरने लगे। गाड़ी का आखिरी डिब्बा अब उनके सामने से होकर गुजर रहा था। उसमें लाल बत्ती जल रही थी और खुले दरवाजे में गार्ड हाथ में झंडी थामे खड़ा था। गार्ड के बगल वाले दूसरे दर्जे के जनाने डिब्बे में उनकी गोरी मोटी लक्ष्मी मज़े से बैठी थी। उसके नाक के हीरे की लौंग स्टेशन की बत्तियों की जगमगाहट से और भी चमक रही थी। अपने फूले हुए मुंह में वे देर से पान की पीक जमा करती जा रही थी ताकि गाड़ी के स्टेशन पार करते ही थूक दे। जैसे ही ट्रेन प्लेटफॉर्म के प्रकाशित हिस्से को पार कर अंधेरे में खड़े सरलाल के पास से गुजरी तो जनाने डब्बे की खिड़की से पान की पीक की लाल रंग की पिचकारी छूट पड़ी।
तो इसी के साथ हमारी कहानी यहाँ पर ख़त्म होती है। तो देखा आप लोगों ने, दूसरे की संस्कृति को अपनाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अपनी संस्कृति को कम समझना, अपने लोगों को कम समझना, तुच्छ समझना, ये अच्छी बात नहीं है। उम्मीद है आपको कहानी की प्रस्तुति पसंद आई होगी। ऐसी और भी दिलचस्प कहानियों के लिए कृपया चैनल को विज़िट करें, सब्सक्राइब करें और अपना प्रोत्साहन दें। धन्यवाद।